आज मैं बनाने वाली हूँ एक ऐसी kachori जिसको खाने के बाद आप आलू, प्याज या जिसकी भी आप kachori खाते हो उसका kachori खाना एकदम फुली फुली kachori बन करके तैयार हो जाती है।
भूल जाओगे।
और जो सबसे बड़ी इसकी विशेषता होती है ये है कि अगर kachori ऑयल में फट भी गया तो भी उसके अंदर का स्टफ बाहर नहीं निकलता।
वो
मैं बनाने वाली हूँ soya methi और आलू की kachori.
है।
देखिए soya methi जब भी आप खरीदने जाइए तो जितना मेथी लीजिए उसका वन फोर्थ पार्ट आपको लेना है। सोया मेथी के केवल पत्तियों को आप बाहर निकाल लीजिए, उसमें जो भी डंडी है उसको निकाल करके फेंक दिया जाता है।
soya.
मैं तो soya methi को साफ करने के बाद अपने स्लैब पर चाकू के हेल्प से इसे बड़ी आसानी से कट कर लेती हूँ। इस तरीके से काटने पर हमारा हाथ भी नहीं कटता और बहुत ही फाइन चॉप हो जाता है। फाइन चॉप करने के बाद आपको सबसे पहले ये ध्यान देना है कि सबसे पहले आपको जो आपने जो soya methi काट करके रखा है उसको वॉश करके अच्छे से रख दीजिए, जिससे उसका सारा पानी बाहर निकल जाए। अब हम आलू को छील करके उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं।
अब
तो आलू, प्याज और हरी मिर्च को हम फ्राई करना करेंगे। कढ़ाई में जब सरसों का तेल गर्म हो जाए तो उसमें थोड़ा राई डालना है, हरा मिर्च, प्याज डाल करके थोड़ा भून लेना है। उसके बाद जो आलू काट करके रखा था उसको भी डाल करके अच्छे से फ्राई कर लेना है। पाँच मिनट के बाद इसमें जो भी घर के मसाले हैं, थोड़ा हल्दी, थोड़ा गरम मसाला, थोड़ा धनिया पाउडर, थोड़ा लाल मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लेना है। अगर आपको हमारी वीडियो थोड़ी भी पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलिए, बेल आइकन दबाना ना भूलिए। जब मसाला भूनते हैं तो उसी टाइम एक टमाटर को भी काट करके रख डाल देना है कढ़ाई में, जिससे आपके मसाले में चार चांद लग जाएगा। अब वॉश किया हुआ soya methi भी कढ़ाई में डाल लेना है और उसको भून करके अच्छे से ढक करके पकाना है।
जाएगा। सोया
मेथी को एकदम लो फ्लेम पर अच्छे से भूनना है और ढक करके इसको पकाना है।
पकाना है।
पकाने के बाद इसे मैसर से अच्छे से मैश कर देना है, जिससे कुछ भी खड़ा खड़ा ना रहे।
रहे।
kachori आप चाहे तो मैदा में बना सकते हैं, लेकिन मैं आटे में बना रही हूँ। एक बहुत ही सॉफ्ट डो बना गूंद करके आपको तैयार कर लेना है।
आटा
आटा में आपको थोड़ा नमक, थोड़ा अजवाइन, हल्दी पाउडर डालना बहुत ही मस्त है। उसके बाद चाहे तो आप थोड़ा सा लाल मिर्च डाल लेते हैं और एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डालने के बाद इसे एकदम सॉफ्ट डो बना करके इसको तैयार कर लेना है। डो को कम से कम आधा घंटा रेस्ट के लिए रख देना है। जब आप रेस्ट पर रख देंगे तो ये अलग ही तरीके का अच्छा इससे kachori बनता है।
देखिए
देखिए kachori का मसाला एकदम सूखा सूखा तैयार हो गया है। इसीलिए मैंने कहा था कि जो भी आप soya methi धुलेंगे उसको कम से कम आधे घंटे पहले वॉश करके रख दीजिए, जिससे उसका सारा पानी बाहर निकल जाए।
जाए।
देखिए दोस्तों, जब भी आप ये kachori बनाएंगे तो विश्वास मानिए आपके घर के बच्चे हो, बूढ़े हो, सबको ये खाना नाश्ता बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। दूसरी बात है कि हेल्दी भी बहुत ज़्यादा। soya methi, बच्चे soya methi की सब्जी खाना नहीं पसंद करते, लेकिन kachori के माध्यम से आप बड़े आसानी से अपने बच्चों को soya methi खिला सकते हैं। बस जिस तरह और सारी kachori बनती है, छोटी पूड़ी बेल करके उसके अंदर डाल करके स्टफ़ अच्छे से इसको बेल लेना है।
हैं।
थोड़ा ध्यान देना है, थोड़ा सा मोटा ये बेला जाता है जिससे ये अच्छे से फूल सके। देखिए मैं बहुत ही जल्दी जल्दी एकदम बढ़िया से बेल ले रही हूँ।
सके।
इसकी सबसे बड़ी क्वालिटी जो हमें अच्छा लगता है वो यही लगता है कि जब भी ऑयल में आप इसको डालते हैं तो फट करके इसका स्टफ बाहर नहीं निकलता है। और आप कोई भी जो भी kachori बनाते हैं उसमें आपने इस बात का ध्यान दिया होगा कि आप स्टफ बहुत थोड़ा थोड़ा भरते हैं, जिससे हमारी कचौड़ियाँ फू-, ऐसा ना हो कि फट जाए ऑयल में डालते।
लेकिन soya.
Soya methi आलू का जब भी आप स्टफ़ बनाएंगे तो आप जितना चाहे उतना बहुत ज़्यादा अमाउंट में भर करके बड़े ही आसानी से कचौड़ियाँ बना सकते हैं। और ये कचौड़ियाँ वाकई खाने में बहुत ही अच्छा होता है, बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है क्योंकि ये फूलता बहुत जल्दी है। देखिए सबको ब्रेकफास्ट कराने के बाद अब मैं भी अपना नाश्ता लेकर के बैठ गई हूँ। देखिए यहाँ पर कचौड़ियों को मैं दिखला रही हूँ। देखिए कितने अच्छे से ये स्टफ़ हुआ है, एकदम प्रॉपर तरीके से स्टफ़ हुआ है। अगर आपको हमारा video pasand आए तो प्लीज़ channel को like subscribe share करना बिल्कुल।